नमस्कार दोस्तों ये है टेन किंग हेंरिस रोड चॉक फार्म लंडन ये वही घर है जा बाबा साव अम्बिड कर रहते थे 1921 और 1922 के बीच में जब वो लंडन स्कूल आफ एकोनोमिक्स में पढ़ाई करने लंडन आये थे मैं आज बहुत खुश नसीब हूँ कि मैं आज यहाँ पर आप सका लेकिन भारत के लाखो करोड़ों लोग जो यहाँ पर नहीं आ सकते उनके लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ अब हम जाएंगे घर के अंधर जो अभी एक मिज़ियम में कनवर्ट किया गया है इसे खरीदने में और म्यूजेमें कन्वर्ट करने में यहां के लोकल इंडियन्स और गौर्वर्मेंट अफ महाराष्ट्रा गौर्वर्मेंट अफ इंडिया इन सभी का बहुत बड़ा योगदान रहा है इस म्यूजियम का आनावरन हमारे मान्यानिया प्रदान मंत्री जी श्री नरेंद्र मोदी जी के हाथ से 14 नयमबर 2015 को किया गया था आप यहाँ पर देख सकते हैं यह एक रेजिस्टर मेंटेन की गई है जहाँ पर आज 24 जून 2019 के तारिक से मैंने अपना एंट्री कर लिया है अब हम जाएंगे उस घर के अंदर आप देख सकते हैं अंदर जाते ही सबसे पहले हैं हॉल रूम बहुत ही बढ़िया हॉल रूम और यह मिटिंग रूम हुआ करता था जो भी लोग बाबा साब से मिलने आते थे यही पर मुलकात होती थी यह मैन हॉल रूम जहाँ पर बाबा साब का कैच्यू का नवरन किया गया है गौवर्मेंट ऑफ महाराष्टर के तरफ से यह म्यूजियम मेंटेन किया जाता है बहुत ही अच्छी तरह से मेंटेन किया गया है यह है निचला फ्लोर जहाँ पर हमने देखा यह बाबा साब का हॉल था जिस छोटा सा स्टड़ी रूम जो कि अब एक ओफिस रूम में कनवर्ट किया गया है अभी हम जाएंगे फ्रस्ट फ्लोर में दो मंजिलों के बिल्डिंग है यह फ्रस्ट फ्लोर पे जाते हैं फ्रस्ट फ्लोर पे हैं बाबा साब का लाइब्रेरी और रेडिंग रूम आप देख सकते हैं बैटके बाबा साब पढ़ाय करते थे अब यहाँ पर उनके सारे वाल्यूम्स रखे हुए हैं अब देख सकते हर जगे पर फायर प्लेस ताकि यहाँ पर बहुत धंड रहती हैं बाबा साब के सारे वाल्यूम्स यहाँ पर रखे गए हैं यह है रेडिंग लाइब्रेरी फ्रस्ट फ्लोर कंप्लेट लाइब्रेरी जहाँ पर पढ़ाय किया करते थे बाबा साब लाइब्रेरी के पिछले खिड़के से आप पीछे का नजारा देख सकते हैं बहुत यह सुंदर लॉंस पीछे बढ़िया माहुल अब हम जाएंगे सेकेंड फ्लोर पर जो की है बाबा साब का बेडरूम बेडरूम से पहले हम देखेंगे यहाँ पर एक और रूम है यह भी रेडिंग रूम के तोर पर इस्तमाल किया जाता था यहाँ विजिटर्स के लिए टॉलेट्स विजिम में आने वालों के लिए वाशरूम और यह है बाबा साब का बेडरूम बेडरूम में भी देख सकते हैं चोटा सा स्टेडी टेबल उनका चैर जहाँ पर बेटके और पढ़ाई करते थे बाबा साब के सारी चीज़े बाबा साब का चश्मा पैन चश्मा बुद्ध प्रतिमा उनके रफ्रेंस के बॉक्स तो दोस्तों यह वीडियो था हम हजारों लाकों करड़ों भारत फासियों के लिए जो यहाँ पर खुद नहीं आ सकते थैंक यू थैंक यहाँ पर खुद नहीं आ सकते